YouTube channel S M medical knowledge. दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel S M medical knowledge में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे हम liv 52 ds tablet के बारे में। दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे liv 52 ds tablet का क्या उपयोग होता है, किस तरह के डिजीज़ में इसको उपयोग करना होता है और क्या इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं, क्या कंपोजिशन होता है और कितनी रुपए की एमआरपी में यह आपको मिल जाएगी। दोस्तों इसके बारे में कंप्लीट नॉलेज देंगे, इसलिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, यदि आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले जान लेते हैं इसके कंपनी के बारे में और मैन्युफैक्चरिंग के बारे में और इसके एमआरपी के बारे में। दोस्तों यदि हम इसकी कंपनी के बारे में बात करें तो इसको हिमालय द्वारा, हिमालय फार्मा द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाता है। और बात करें इसकी एमआरपी के बारे में तो इसको वन सेवेंटी रुपये की एमआरपी में किसी भी नज़दीकी मेडिकल स्टोर से बढ़िया आसानी से आपको यह मिल जाएगी। दोस्तों चलिए इसके यूजेस के बारे में जान लेते हैं, यूजेस और बेनिफिट्स के बारे में, किस तरह के डिजीज़ में इसको यूज़ करना होता है इसके बारे में यदि हम बात करें। यह दवा जो, यह मेडिसिन जो होती है बैक्टीरिया और वायरस के कारण जो लिवर में सूजन आ जाती है, उस सूजन को ख़त्म करने के लिए, उस सूजन को ठीक करने के लिए इस मेडिसिन का उपयोग किया जाता है। साथ साथ जब आप अत्यधिक मात्रा में अल्कोहल का सेवन करते हैं, बहुत ज़्यादा आप अल्कोहल पीते रहते हैं, तब उस समय जो अल्कोहल पीते हैं उससे हमारे लिवर को जो क्षति पहुंचती है, उस क्षति को ठीक करने के लिए, उस डिजीज़ को ठीक करने के लिए भी इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। दोस्तों साथ ही लिवर सिरोसिस में भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। एक डिजीज़ होती है लिवर सिरोसिस करके, उसमें भी आप इसको ठीक, इसको दे सकते हैं उसको ठीक करने के लिए। इसके साथ ही आपको, आप इसको एनोरेक्सिया जैसी डिजीज़ में भी दे सकते हैं। और लूज ऑफ एपेटाइट, जिसमें आपकी भूख, यह जो टैबलेट होती है आपकी भूख को बढ़ा देती है और आपकी भूख को बढ़ाकर आपके लिवर को तंदुरुस्त बनाती है, एकदम अच्छा बना देती है। जो फैटी वगैरह हो गया है दोस्तों उसको ठीक कर देती है। और इसके साथ ही जॉन्डिस जो हो जाता है, पीलिया जिसे कहते हैं, उस समस्या को ठीक करने के लिए भी आप इस टैबलेट का उपयोग कर सकते हैं। फिर इसके साथ साथ fatty liver जब हो जाता है, जब हमारा लिवर फैटी हो जाता है, तब उस समस्या को ठीक करने के लिए भी इस टैबलेट का उपयोग किया जाता है। दोस्तों ये थे कुछ यूजेस इसके जो हमने आपको बताए। अभी जान लेते हैं इसके डोज के बारे में, क्या डोज में यह टैबलेट आपको लेनी चाहिए। दोस्तों जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया है, किसी भी मेडिसिन की जो डोज होती है वह डॉक्टर द्वारा डायग्नोस की जाती है। पेशेंट की कंडीशन के आधार पर उसकी BP, blood pressure, heart rate, इन सभी चीज़ों को देखने के बाद, वजन वगैरह देखने के बाद, एज को देखने के बाद ही डॉक्टर जो डोज होती है, डॉक्टर डोज को बताते हैं कि इस डोज में यह आपको लेनी है। दोस्तों जो इसकी नॉर्मल डोज है, जो एक नॉर्मल सी डोज है, वही उसके बारे में यदि मैं बात करूं तो एक टैबलेट ओडी सुबह शाम करके यह टैबलेट आपको लेनी होती है। दोस्तों अभी जान लेते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। यदि आप इस टैबलेट को लेते हैं तो आपको क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। जी हाँ, इसके कुछ कॉमन से साइड इफ़ेक्ट हैं, जिस तरह जैसे नोजिया, वोमिटिंग या अपसेट स्टमक, जो स्टमक होता है अपसेट हो जाता है। अगर इससे अलग भी कोई डिजायरेबल जो साइड इफ़ेक्ट है आपको देखने को मिलता है तो आप तुरंत अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। वैसे दोस्तों इस टैबलेट को लेने के बाद अभी तक बहुत ही ज़्यादा कम केस में ऐसा हुआ है किसी को साइड इफेक्ट हो, वरना इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है, बिकॉज यह एक आयुर्वेदिक टैबलेट है। दोस्तों इसके कंपोजिशन के बारे में यदि हम बात करें, क्या कंपोजिशन इसमें होता है, इसमें हिमसारा होता है सिक्सटी एट एम जी के स्ट्रेंथ में, और कसानी होता है और अर्जुना होता है। दोस्तों यह जो कुछ कॉमन से इंग्रेडिएंट हैं जो स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं, स्क्रीन पर जो अवेलेबल हैं दोस्तों, इस तरह के कॉम्बिनेशन में इसमें अवेलेबल होते हैं। दोस्तों इसमें जैसे कि हमने बताया इसको मैन्युफैक्चर हिमालय द्वारा की जाती है और इसकी एम आर पी एक सौ सत्तर रुपये पर बॉक्स की एम आर पी में आपको किसी भी नज़दीकी मेडिकल स्टोर से बड़ी आसानी से मिल जाए। तो ड्यूरेशन के बारे में यदि हम बात करें, इस टैबलेट को कितने समय तक लेना होता है या कितने समय तक लगातार हम ले सकते हैं, यह टैबलेट आपको मिनिमम दो से तीन मंथ तो लेनी होती है यदि आपको अपनी डिजीज़ को ठीक करना होता है। दोस्तों इस टैबलेट को लेते हुए किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, किन चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए, उसके बारे में यदि हम बात करें तो आपको ऑयली फूड नहीं खाना चाहिए, इसको अवॉइड करना चाहिए, जंक फूड अवॉइड करना चाहिए। यदि आप अल्कोहल लेते हैं, अल्कोहल पीते हैं दोस्तों, इसको भी अवॉइड करना चाहिए और स्पेशली स्पाइसी फूड को आपको बहुत ज़्यादा अवॉइड करना चाहिए, यह नहीं लेना चाहिए। दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। यदि इस टॉपिक से रिलेटेड आपका कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं किसी एक ऐसे ही नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।